First theory of atom, which is called Dalton's atomic theory. Dalton was the guy जिसने पहली बार ऐसा सोचा था कि अगर अपन को उस समय की एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन समझाना है, like observations of law of conservation of mass, law of constant composition, law of multiple proportion, अगर ये समझाना है तो अपन मान सकते हैं कि every matter is made up of smallest particles. उनकी प्रॉपर्टी क्या क्या मानना होगा अपन वो देखेंगे। डाल्टन ने क्या क्या बोला कि अगर अपन को सारी ऑब्जर्वेशन समझाना है तो अपन को एक छोटा पार्टिकल मानना होगा जिसको बाद में एटम बोलेंगे, और उसकी ये ये प्रॉपर्टी होनी चाहिए, ठीक है। उससे पहले भी लोगों ने बोला था, लेकिन that was unofficial you know theories, तो वो नहीं मान सकते। वी ऑफिशियली हमें मानना होगा कि डाल्टन से पहले चालू हुआ कि एटम क्या होता है, ठीक है। He was the first guy. And अभी अपन जो पढ़ने वाले इसमें काफ़ी कुछ चीज़ें हैं तुम्हें लगेगा कि ऑलरेडी से पता है, but again we are studying what was said 200 years ago, ठीक है। And the theory is called Dalton's atomic theory. So Dalton atomic theory में डाल्टन ने बोला कि मानना होगा every matter of is made up of smallest indivisible particle, जिसको डिवाइड नहीं कर सकते। अब ये ऑब्वियस है कि अगर किसी चीज़ को तुम डिवाइड कर दोगे और छोटे पार्टिकल में तो फिर उससे छोटी चीज़ हो जाएगी। मतलब अगर अपन स्मॉलेस्ट बोल रहे हैं तो मानना पड़ेगा कि you can not go further in, ठीक है। ये गलत है, हमें पता है उससे अंदर भी चीज़ें होती हैं, ठीक है, लेकिन उस समय एक्सपेरिमेंट्स को मतलब उस समय जो हमें समझाना था और अपन समझा सकते थे ये मान के, उसके अंदर की चीज़ें भी डिस्कवरी नहीं हुई थी, ठीक है। सो उसका पहला पॉइंट वो बोलता है indivisible, that is atom can not be further divided into smallest particles, ठीक है। सो एटम सबसे छोटी चीज होती है जिसको डिवाइड नहीं कर सकते। फिर वो सेकंड पॉइंट बोलता है एटम को ना तो अपन क्रिएट कर सकते हैं ना एटम को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। कहने का मतलब एटम यूनिवर्स में जैसा पहले था वैसा आज है, वैसा ही बाद में रहेगा। एटम कभी चेंज नहीं होते हैं, they remain same forever, वो डिस्ट्रॉय भी नहीं होते, they remain as they were before and they will remain as such forever. So this point is also wrong, but अपन देखेंगे कि क्या क्या कमियां हैं, लेकिन वापस हमें समझना है डाल्टन ने क्या, तुम्हें सोचना होगा कि you are 200 years ago, उस समय डाल्टन बोल रहा है, ठीक है, और उस समय के ऑब्जर्वेशन के हिसाब से ये सब फिट बैठ रहा है, ठीक है। सो पहली चीज वो बोलता है एटम एक छोटी चीज होती है और वो इनडिविजिबल होता है, उसको और छोटा नहीं कर सकते, ठीक है। It is the final most thing of every matter. Second वो बोलता है भाई वो जो मैटर है, वो जो पार्टिकल है, वो जैसा रहता है वैसा ही हमेशा रहता है, वो चेंज नहीं होता है। फिर वो थर्ड पॉइंट बोलता है कि हर एलिमेंट के जो छोटे पार्टिकल होते हैं, ठीक है, जिनको अपन बोलेंगे एटम। अब एटम एक्चुअली आया क्यों, ये जो इंडिविजिबल वर्ड होता है, ठीक है, वो क्यों आया, इसका नाम दिया गया, you know indivisible था। अगर इंडिविजिबल है तो actually they use Greek language, और ग्रीक लैंग्वेज के हिसाब से ए, ए टोमियोस, actually टोमियोस stands for, uh, divisible. A is like we use, uh, samarth, asamarth. So atomios becomes indivisible. Okay? And from here we get the, uh, word called atom. So atom itself says that it is indivisible, atom. ठीक है? So, हाँ, every particular element, मतलब अगर तुम सपोज, uh, uh, कार्बन की बात करें, सपोज तुम्हारे पास पेंसिल है, पेंसिल में ग्रेफाइट है, that is suppose made up of only carbon atoms, ठीक है, और, uh, उसमें वो बोलता है वो जो कार्बन atoms होते हैं, ठीक है, वो एग्जैक्टली सेम होते हैं। मतलब ग्रेफाइट बहुत सारे कार्बन एटम से बना होगा और हर कार्बन एटम एग्जैक्टली सेम होगा, उसमें कोई अंतर नहीं होगा, ठीक है। गलत है बट उस समय के हिसाब से ये बोला गया था और ये चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा था। तो अभी अपन ने क्या पढ़ा, तोड़ सबसे छोटा होता डिवाइड नहीं कर सकते, जैसा था वैसा ही है, और एक एलिमेंट के सारे atoms एग्जैक्टली सेम होते हैं। फोर्थ पॉइंट वो बोलता है अलग-अलग एलिमेंट के atoms अलग-अलग होते हैं। सपोज मैंने बोला कार्बन के atoms अभी सारे एक पर्टिकुलर तरीके से, वैसे अगर अपन दूसरे आयरन की बात करें तो उसके भी atoms होंगे जिससे वो आयरन बना होगा, वो सारे सेम होंगे, आयरन का एक पर्टिकुलर तरीका होगा, लेकिन कार्बन और आयरन के एटम अलग-अलग होंगे। ये ऑब्वियस है। तुम सोचो अगर दो चीज़ें हैं और वो अल्टीमेटली सेम चीज़ से बनी हुई हैं तो वो अलग-अलग कैसे हो सकती हैं, ऑब्वियसली अलग होगा। तो ये ऑब्वियस पॉइंट है भाई कि दो अलग-अलग मैटर के जो एटम होते हैं, जो एलिमेंट होंगे, उनके जो एटम होंगे वो अल्टीमेटली अलग-अलग होंगे, सेम नहीं होंगे, ठीक है। So this is very obvious point कि yes, different element will have different atoms. Fifth point वो बोलता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये आज भी अपन फॉलो करेंगे इसको और करते हैं, कि पहली बार किसी ने बोला था कि जो केमिकल रिएक्शंस होती हैं वो atoms की वजह से होती हैं। मतलब उससे पहले भी रिएक्शंस होती होंगे, साइंटिस्ट लोग करते थे कि सपोज एक, एक कंपाउंड मिला, बी कंपाउंड मिला, कलर चेंज हो गया, सी बन गया। So it was a mystery, भाई ये हो क्या रहा है, चल क्या रहा है, मतलब कि मैजिक से मतलब अचानक कलर चेंज हो गया, what is this. There was no rational, uh, you know explanation for them.
बट एटम ने पहली, सॉरी, डाल्टन ने पहली बार सोचा कि अपन इन सबको एटॉमिक स्केल पे जाके सोच सकते हैं। मतलब ए और बी कम जो तुमने, अ, बीकर में कंपाउंड मिल, अ, मिला है, वो एक्चुअली उनके अल्टीमेटली atoms कंबाइन हुए और नया कंपाउंड बना। मतलब अल्टीमेटली चीज़ें एटॉमिक स्केल पे केमिकल रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। मतलब उस समय लोग सोच सकते हैं like magical fluid A, magical fluid B, magic से बन गया C, but from here we first time have an understanding of matter in terms of very small fundamental particles. मतलब यहाँ से वो अपन चीज़ों को, मैटर्स को उनके छोटे-छोटे पार्टिकल के टर्म में सोच पाएँगे। तो this was a big deal, ये बहुत बड़ा पॉइंट है, बहुत बड़ा पॉइंट है ये, ठीक है, कि केमिकल रिएक्शंस एटम की वजह से होती हैं, इससे पहले ऐसा नहीं सोच सकते। और तुम आज इसको यू नो ग्रांटेड लेते हो, ऐसे ही होता भाई, ये एक बी से atoms कंबाइन होता है, प्रोडक्ट बनता है। But it was Dalton who taught us कि ऐसा सोचना चाहिए, ठीक है। तो केमिकल रिएक्शंस एटम की वजह से होती हैं। फिर नेक्स्ट पॉइंट वो बोलता है, एटम जो कंबाइन होंगे, जो रिएक्शंस होंगी, एटम जब कंबाइन होते हैं ये एक फिक्स्ड होल नंबर रेशियो में होते हैं, ठीक है। एक तो होल नंबर और फिक्स्ड, कहने का मतलब सपोज एच और ओ कंबाइन हुआ तो टू इज टू वन में कंबाइन होगा, एच टू ओ बनेगा, ठीक है। रेशो फ्रैक्शन नहीं हो सकता, रेशो कुछ और नहीं हो सकता, हमेशा होल नंबर होगा और फिक्स होगा, मतलब टू इज टू वन में ही कंबाइन होगा और एच टू ही बनेगा। We know that this is also false, ठीक है। Atoms can combine in different ratio, मतलब एच टू ओ तो बना, एच टू ओ टू भी बनता है, है ना। इसके बाद पूरी ऑर्गेनिक Chemistry है जिसमें कार्बन हाइड्रोजन हजारों के लाखों तरीके से कंबाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो रेशियो वेरी कर सकता है, होल नंबर की जरूरत भी नहीं है भाई। अपन ने कंपाउंड ऐसे ही बनते हैं F E O zero point nine five, वो खुद वेरी भी कर सकता है। तो पॉइंट इज अगेन ये सब फंड बेसिक चीज़ें हैं जो तुमने भी छोटे में पढ़ा होगा, बट अब जाके पता है कि काफ़ी कुछ गलत है, ठीक है। सो atoms कंबाइन होते हैं, रेशियो होल नंबर होता है और फिक्स्ड होता है, ये डाल्टन ने कहा। क्योंकि ये अपन मानेंगे तो उस समय की एक्सप्लेनेशन को ऑब्जर्व कर पा रहे हैं, ठीक है। सो रिपीट करेंगे सारे पॉइंट उसने क्या बोला। पहला वो उसने बोला, तो इमेजिन करो वो बोल रहा है कि ये ऐसा एक हर एक मैटर के अंदर छोटा पार्टिकल होता है जिसको डिवाइड नहीं कर सकते, वो पार्टिकल जैसा था वैसे रहता है, यूनिवर्स में कभी चेंज नहीं होता। वो पार्टिकल एक एलिमेंट में सारे सेम होते हैं, दूसरे एलिमेंट में सारे सेम होंगे, ठीक है, बट वो दोनों आपस में क्या होंगे, अलग-अलग होंगे। Fourth point. Fifth point, chemical reaction जो होती हैं वो अल्टीमेटली atoms की वजह से होती हैं, ठीक है। सिक्स पॉइंट, ये जो कंबाइन होकर केमी-, atoms कंबाइन होकर केमिकल रिएक्शन होती हैं, इनका कॉम्बिनेशन का एक तरीका है, वो होल नंबर होता है और वो फिक्स्ड होता है। So this was Dalton's theory.
और अगर अपन ये चीज़ माने तो we can explain law of conservation of mass, law of conservation of constant composition, multiple proportion, like A, A और बी मिला, ठीक है, atoms क्योंकि कंबाइन हुए, दूसरी चीज़ बनी तो मास कंजर्व रहेगा। Getting my point? सो उस समय की theories were was, uh, you know, we, uh, we were able to explain if we considered Dalton's atomic theory. But ठीक है, we know now कि ये सब गलत है, मतलब काफ़ी कुछ उसने जो बोला था उस समय किताब सही था, अब डिस्कवरीज हो चुकी हैं और हमको पता है कि ये थोड़े गलत है। जैसे पहला पॉइंट, पहले पॉइंट की बात करेंगे अपन, इनडिविजिबल। क्या एटम को डिवाइड नहीं कर सकते? भाई बिल्कुल कर सकते हैं। इलेक्ट्रॉन्स हो सकते हैं, प्रोटॉन्स हो सकते हैं, न्यूट्रॉन्स हो सकते हैं, और तो और ये भी पार्टिकल से बने होते हैं, क्वार्क्स होते हैं, इसके अंदर और भी चीज़ें होती हैं, ठीक है, उतना नहीं पढ़ना है, ठीक है। पहली बात पता होना चाहिए हमारे कोर्स में इलेक्ट्रॉन्स, प्रोटॉन्स, न्यूट्रॉन्स के अंदर के आगे और नहीं जाना है, ठीक है। पता होना अच्छी बात है, रख सकते हो फॉर इंटरेस्ट के लिए, ठीक है, बट एग्जाम में अगर कभी आता है कि कौन कौन से पार्टिकल क्वार्क वार्क लिख के आओगे, कोई नंबर नहीं मिलेंगे, मिले भी नहीं चाहिए, because the point जितना कोर्स है उतना समय पता होना चाहिए कितना अपन को पढ़ना है, ठीक है। और वो पता भी होगा तो कंप्लीट तो पता होगा नहीं एक्स्ट्रा चीज़ें, बट हाँ तुम पढ़ सकते हो अगर तुम अच्छे कॉलेज जाओगे, ठीक है, आई आई टीज़, एन आई टीज़ जाओगे तो तुम काफ़ी कुछ पढ़ सकते हो, रिसर्च इंस्टीट्यूट जा सकते हो, ठीक है, काफ़ी कुछ पढ़ सकते हो, फिर डिटेल में आगे बहुत कुछ है, पी एच डी करो, लेकिन बहुत आगे की चीज़ है। तुम खुद के पार्टिकल ढूंढ सकते हो, सर्न लैब जा सकते हो, लेकिन वो बहुत दूर है, अभी तुम इलेवन ट्वेल्थ में हो, तो पहले ये पढ़ना है, ठीक है, अच्छे से स्कोर करना है, अच्छे कॉलेज जाना है, अच्छे प्रोफेसर से पढ़ना है, अच्छी नॉलेज लेना है, फिर तुम और आगे बढ़ोगे, पी एच डी करोगे, और फिर बिल्कुल नया पार्टिकल खुद अपने नाम पर रख देना। My point is, but वो हर चीज़ के लिए एक स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस होता है, ठीक है, जब तक ये नहीं होगा आगे नहीं बढ़ पाओगे, तो ये समझना है। तो इनडिविजिबल बोला था उसने, बट अपन को पता है इसके डीमेरिट्स हो गई है, ठीक है, these are demerits उसके। सो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं भाई, अगर वो होते हैं इसका मतलब we can divide this small particle called atom. नाम तो एटोमियोस है, बट अपन तोड़ सकते हैं उसको, ठीक है। Can neither be created और डिस्ट्रॉयड, क्या है कभी क्रिएट और डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते? बिल्कुल कर सकते हैं, like nuclear fusion and fission reaction, uranium 238 को अपन तोड़ देते हैं दूसरे एटम के अंदर, तो 238 गायब हो गया, कुछ और बन गया, ठीक है, तो वो जो बना वो क्रिएट हुआ है, 238 डिस्ट्रॉय हो गया। फ्यूजन रिएक्शन में एच और एच मिलकर हीलियम बना सकते हैं, तो हाइड्रोजन गायब हो गए, क्या बन गया? हीलियम, हीलियम क्रिएट हो गया, हाइड्रोजन डिस्ट्रॉय हो गया। So my point is we can create atoms and we can destroy atoms, but ये सब न्यूक्लियर Chemistry है जो अभी 50-60 ईयर्स ओल्ड है, ठीक है, ये बहुत रिसेंट चीज़ें हैं। So we can nuclear fusion and fission reaction, इसके फ्यूजन and fission, fission. ये हो गए इसके डीमेरिट्स, ठीक है। Particular element will have same atom, क्या ये सही है? नहीं भाई, आइसोटोप्स होते हैं। आइसोटोप्स क्या होते हैं? अगर अपन, अ, कार्बन की बात करें, उसके atoms होंगे बहुत सारे, लेकिन कुछ एटम ऐ-, ऐसे होंगे जिनका, अ, एटॉमिक नंबर पड़ा होगा, एटॉमिक नंबर तो सेम होगा बट मास नंबर अलग-अलग हो जाएगा, ठीक है। तो ये एग्जैक्टली सेम नहीं हुए। प्रॉपर्टीज वगैरह सब केमिकल प्रॉपर्टी वगैरह सेम होंगी but at least weight in part दोनों एटम का अलग-अलग होगा। कार्बन का ही एटम बोलेंगे, सारी प्रॉपर्टी कार्बन की तरह होंगी बट है नहीं एग्जैक्टली सेम, थोड़ा डिफरेंस है। तो अगेन इसमें कमियां हैं, मतलब ये कमी है कि भाई अब हमको पता है कि ये गलत है, हमें इससे ज़्यादा पता है। डिफरेंट एलिमेंट डिफरेंट एटम, भाई ये बात तो सही है, क्योंकि डिफरेंट एलिमेंट अगर, अगर सेम एटम होगा तो फिर डिफरेंट कैसे होंगे वो एलिमेंट, तो this is obviously correct. Chemical reaction atom की वजह से होता, बिल्कुल सही भाई, बिल्कुल सही। केमिकल रिएक्शन अपन एटम की वजह से ही, एटम के बेसिस पर अल्टीमेटली कराते हैं। Combination of atoms, whole number and fixed, भाई ये गलत है, ठीक है। वेरी हो सकता है, नॉन होल नंबर हो सकता है। Getting my point? So point is this is wrong. Whole number जरूरत जरूरी नहीं है, फिक्स्ड ये भी जरूरी नहीं है। सो, और भी, और भी कुछ, कुछ एक्सपेरिमेंटल ऑब्जर्वेशन थे, लाइक, uh, ग्लास रॉड को अगर अपन सिल्क पर रब करते हैं तो एक्चुअली वो चार्ज हो जाता है। अब पॉइंट वॉज उस समय भाई ये चार्ज कहाँ से आई, क्या चीज़ है charge, what is this charge. अगर ये भी ग्लास रॉड पे भी एटम पे थे, इसके भी एटम थे, कम अपन ने रब किया तो ये एटम को क्या हो गया कि भाई ये चार्ज हो गया, मतलब कुछ तो है, कुछ तो और भी है इसके अंदर, कुछ तो चल रहा है, क्या है वो। So there were obviously doubt. ये बहुत सिंपल चीज़ थी, बट ऐसे ऐसे एक्सपेरिमेंट्स हुए, ऑब्जर्वेशंस हुए, तो पता पड़ा भाई इसमें कमियां हैं, इसको अपन सही कर सकते हैं, लेकिन वो एक्सपेरिमेंट होंगे उनको समझाने के लिए फिर सही करेंगे on the basis of experiment, randomly नहीं बोलेंगे। तो पहली थ्योरी तुम्हारे पास ये है, मतलब डाल्टन ने जो दी थी। अगर अपन किसी मतलब एक ऐसे बंदे को जिसको कुछ नहीं, उसको कुछ नहीं पता, उसको समझाएं और बोलें बताओ एटम क्या होता है, वो बोलेगा एटम मेरा, आपने बोला इंडिविजिबल है, आपने बोला डिवाइड क्रिएट नहीं कर सकते, सेम होता है, सब बोला, लेकिन वो बोलेगा ये होता है एटम आपका एक स्मॉलेस्ट थ्री डी में पार्टिकल। यहाँ देखो ये है, ये बनाया मैंने ये, सो ये है एक very very small dot in three dimension, ये अपना एटम हो गया, क्योंकि सारी प्रॉपर्टी एक्सप्लेन कर रहा है, मैं बोल सकता हूँ भाई इसको तोड़ नहीं सकते, ये जैसा है वैसा रहता होगा, ठीक है, हर एक के अंदर छोटे छोटे बहुत स्मॉल पार्टिकल है, दैट्स इट, सेम होता होगा, डिफरेंट के अंदर डिफरेंट होता होगा, केमिकल रिएक्शन इसकी वजह से होती हैं, होल नंबर फिक्स नंबर में कंबाइन होते होंगे, क्या प्रॉब्लम है, अपन ने और कुछ इन्फॉर्मेशन दी नहीं उसके बारे में। तो अगर इतनी इन्फॉर्मेशन किसी को दी जाए तो ऑब्वियसली वो बोलेगा ये होता है atom, this is our atom.
सो देयरफॉर सबसे पहला स्ट्रक्चर एटम का ये है जो माना गया था कि भाई एक सिंपल छोटी डॉट होती है। और ऑब्वियसली अपन को बहुत कुछ पता है, बट वो सब पता है और वो कैसे पता पड़ा वो सब आगे स्टेप बाय स्टेप पढ़ेंगे और मज़ा आएगा, समझ में आएगा कि देखेगा एक्चुअली किस तरीके से चीज़ें हुई हैं। ठीक है, तो ध्यान से देखना, इतना क्लियर होना चाहिए। Now you can एक बार रीड एनसीईआरटी का वो first paragraph, you will realise सब कुछ समझ में आया है जो उसमें लिखा हुआ है। ठीक है, बट अपन आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट पढ़ेंगे कैथोड रे एक्सपेरिमेंट। ठीक है, जो किया था जे जे थॉम्सन ने, उससे पता पड़ेगा ये गलत क्यों है। ठीक है, सो लेट्स मूव ऑन।